अब हेडिंग डाल लीजिएगा गाइस एटमॉस्फेयर। मस्त रहो भाई, अब आ गए हो तो अब दबा करके पढ़ाई करो। एटमॉस्फेयर जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं वायुमंडल, इसको अपन हिंदी में बोलते हैं वायुमंडल। तो गाइस अगर हम लोग बात करें एटमॉस्फेयर की यानी कि वायुमंडल की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर गाइस मैं आप सारे बच्चों से बात करूं कि एटमॉस्फेयर क्या होता है यानी कि वायुमंडल क्या होता है, तो गाइस अब आप सारे बच्चे यहाँ पे फोकस करो। ये होता है गाइस आउटर मोस्ट, क्या होता है गाइस ये आउटर मोस्ट लेयर होता है, ये हमारे आउटर मोस्ट लेयर होता है गाइस ये किसका, अर्थ का। आसान भाषा में अगर मैं गाइस आपको समझाने का प्रयास करूं तो outer most layer of earth जो होता है गाइस उसी को हम लोग अर्थ का एटमॉस्फेयर, that means हम लोग अर्थ का वायुमंडल कहते हैं। क्या ये बात आप सबको समझ में आ रही है? Outer most layer of outer most layer of guys earth अपन क्या बोलते हैं, एनवायरनमेंट, सॉरी आउटर मोस्ट जो लेयर होता है अर्थ का उसको हम लोग एटमॉस्फेयर बोलते हैं, यानी कि वायुमंडल हम इसे कहते हैं। अब गाइस अगर मैं बात करूं, जो सपोज करो हमारे अर्थ के चारों तरफ जो अगर मैं गाइस बात करूं जो लेयर है वो हमारा एटमॉस्फेयर है, तो हमारे एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन क्या होगा, मतलब जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो किससे मिलकर के बना होता है, और ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, हमारे एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन क्या होगा। और गाइस आप सारे बच्चे जो रेगुलर क्लास में आते हैं वो लोग इस चीज़ों को फोकस करो। हाँ भाई सौरभ, thank you यार। तो अगर हम लोग गाइस बात करें कंपोजिशन की, तो सबसे ज़्यादा हमारे एटमॉस्फेयर में हमको क्या देखने को मिलती है, नाइट्रोजन। और आप सारे बच्चे बताएं कि नाइट्रोजन कितने परसेंट देखने को मिलता है, तो आंसर है 78%। देन गाइस मैं बात करूं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन आपको कितना परसेंट देखने को मिलता है गाइस, ये हो जाता है 21%। आई होप सारे बच्चे इससे इत्तेफाक रखते होंगे, यस और नो। अगर गाइस हम लोग बात करें किसके बारे में, कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में, CO2 के बारे में, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमारे एटमॉस्फेयर में कितनी है, 0.03%। और ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बेसिकली गाइस अगर मैं आपसे बात करूं कि हमारे एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन क्या है, तो एक ब्रॉड वे में मैं ये बोल सकता हूं कि हमारे एटमॉस्फेयर में डिफरेंट टाइप की क्या है गाइस, गैसेस हैं, यस और नो। प्लस यहां पर आपको वाटर वेपर देखने को मिलेगा, दैट मीन्स आपको जल वाष्प देखने को मिलेगा गाइस, ठीक है, वाटर वेपर दैट मीन्स आपको जलवाष्प देखने को मिलेगा। और साथ में गाइस आपको यहां पर डस्ट पार्टिकल्स भी देखने को मिलेंगे, आपको डस्ट पार्टिकल भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये बातें अगर मैं बात करूं, ये हमारा एटमॉस्फेयर का एक रफली कंपोजिशन है। इसको मैं थोड़ा सा ऊपर लिख दूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा गाइस, है ना, क्योंकि ये नीचे उतना बेटर वे में आ नहीं रहा है। तो अगर मैं बात करूं हमारा एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन क्या है, तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, डिफरेंट काइंड ऑफ गैसेस मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद गाइस अपन लोग बात करें तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, डस्ट पार्टिकल। आज का चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत सिंपल है, डस्ट पार्टिकल। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे मिलेगा वाटर वेपर, जिसको अपन लोग हिंदी में बोलते हैं जलवाष्प। तो ये सब कुछ गाइस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। और इसमें से जो सबसे ज़्यादा जो गैसेस पाई जाती हैं वो मैंने आपको वहाँ पे अलग से लिख करके रख दी हैं। और गाइस याद रखिएगा वो आपके एग्जाम में पूछने वाला है, खास करके सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है, तो आंसर हो जाता है नाइट्रोजन। और आपको कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज भी याद रखना है, ठीक है। ऑक्सीजन का भी आप सारे बच्चे याद रखें, तो इसको आप भूल नहीं सकते क्योंकि ये एग्जाम में आएगा। What about argon, भाई अगर आप बोलो तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बट आर्गन का परसेंटेज आपके लिए उतना ज़्यादा नेसेसरी नहीं है। ये लो आर्गन, आर्गन है 0.93%, आर्गन कितना है 0.93%, डन, ठीक है गाइस। तो हाँ, वाटर वेपर कितना, अब जो बच गया है, है ना, 99 पॉइंट पर समथिंग तो हो ही चुका है। अब जो बच गया है उसमें डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर दोनों मिला लो, यस और नो। तो गाइज ये एक ब्रॉड वे में मैंने आपके सामने क्लासीफाई कर दिया है कि एटमॉस्फेयर में क्या पाया जाता है। और आप सारे बच्चों को मैं यही कहूँगा गाइस कि ये वाला जो डेटा मैंने लिखा है ना, इस वाले डेटा को भूलना मत, यही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, यही गाइस आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ये बार बार एग्जाम में आएगा कि सबसे ज़्यादा कौन सी गैस है, सबसे कम कौन सी गैस है। ये पॉइंट आप बच्चों को बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। अगर आप भूलोगे तो याद रखो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत एग्जाम में देखने को मिलेगी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने यहाँ पर करा रखा है, ठीक है। सारे बच्चे इसको मत भूलना, this is super important, this is super important guys, ठीक है। ओके गाइस, तो ये तो मैंने बेसिक आपको बताया, और अब गाइस मैं आपके सामने डायग्राम भी लेकर के आऊंगा और अब मैं आपको पूरा का पूरा एक एक करके बताऊंगा, एक एक करके बताऊंगा, ठीक है ना। हाँ जी, तो गाइस आपको जो याद रखना है वो तीन ही है, nitrogen, oxygen and carbon dioxide. Argon आपने बोला तो मैंने लिख दिया है ना, बट वो उतना नेसेसरी आपके लिए मैं पहले बता देता हूं गाइस है नहीं। चलो आ जाओ। अब फ्रेंड्स अगर बात करूं हमारे एटमॉस्फेयर की, तो आप इसको आसान भाषा में ऐसा समझ सकते हो कि ये सपोज करो अर्थ है, सारे बच्चे ध्यान दें, सपोज करिएगा गाइस ये अर्थ है और अर्थ के चारों तरफ ही आपको क्या मिलता है, एटमॉस्फेयर मिलता है। अर्थ के चारों तरफ ही क्या मिलता है, एटमॉस्फेयर मिलता है। तो अगर ये हमारी अर्थ हो गई गाइस, ये हमारी अर्थ हो गई, तो ये पूरा अर्थ के बाहर जो आप देख रहे हो ये क्या है, ये अर्थ का एटमॉस्फेयर है। और अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में डिफरेंट डिफरेंट ऑफ लेयर्स पाई जाती हैं। बट उसके पहले एक बहुत ही नेसेसरी पॉइंट है गाइस, और वो पॉइंट क्या है कि किसी भी प्लेनेट में एटमॉस्फेयर होने के लिए क्या ज़रूरी है। किसी भी प्लेनेट में एटमॉस्फेयर होने के लिए, वायुमंडल होने के लिए ज़रूरी है कि उस प्लेनेट में आपको क्या देखने को मिले, ग्रेविटेशन देखने को मिले। क्या देखने को मिले? ग्रेविटेशन देखने को मिले, क्योंकि अगर गाइस ग्रेविटेशन देखने को नहीं मिलेगा तो एटमॉस्फेयर नहीं होगा। एटमॉस्फेयर को बांध के रखता है क्या? उस प्लेनेट का ग्रेविटेशन। याद करिएगा सारे बच्चे मरकरी, सारे बच्चों को अगर मैं बता दूं गाइस तो मरकरी आपको याद होगा, और जो मरकरी है जो कि बुध है गाइस, अगर मैं बात करूं तो उसके पास ग्रेविटेशन नहीं था, और ग्रेविटेशन नहीं था तो वहां पर एटमॉस्फेयर भी हमको देखने को नहीं मिला था। हाँ जी गाइस, सौरभ, विपिन, किरण, अनिकेश, सारे बच्चे कुछ भी इशू आ जाए तो मुझे बता देना। ओके, हाँ जी बिल्कुल, बिना ग्रेविटी के नहीं हो सकता गाइस, बिना ग्रेविटी के पॉसिबल नहीं है। तो ग्रेविटी, ग्रेविटेशन होना बहुत जरूरी है एटमॉस्फेयर होने के लिए, गुरुत्वाकर्षण बल के बगैर वायुमंडल संभव नहीं। अब गाइस अगर मैं बात करूं हमारे अर्थ में, हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में कितने लेयर पाए जाते हैं, कितने परतें पाई जाती हैं, तो गाइस अब मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वो पांचों परतें। कितनी परतें? पांच परतें। ठीक है गाइस, हाँ जी, पांच परतें पाई जाती हैं, पांच परतें पाई जाती हैं, और इन पांचों को मैं आपको एक एक करके यहाँ पे कराने वाला हूं। तो चलो गाइस तैयार हो जाओ और एक डायग्राम पढ़ेंगे और उस डायग्राम के बेसिस पर सारा कुछ पढ़ेंगे। तो गाइस गेट रेडी गाइस, इसके लिए अगर मैं बात करूं तो आप सबसे पहले सबसे पहले इसको मैं ऐसा बना रहा हूं, ये थोड़ा सा मैं नीचे ले लेता हूं, ज़्यादा बेटर हो जाएगा। हम्म अब गाइस अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग गाइस बात करें तो एक मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताऊंगा, तो आप सारे बच्चे उसको फोकस करना, सारे बच्चे उसको फोकस करना, क्योंकि वो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा, क्योंकि उसके बगैर हम पढ़ नहीं पाएंगे। सपोज करो ये अर्थ का एटमॉस्फेयर है, और गाइस अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट आए, कोई भी डाउट आए अगर आप लोग के मन में, तो इसमें बस आप ऐसा याद रख लेना कि सपोज कर लेना कि ये हमारा अर्थ है, ठीक है, और ये अर्थ के चारों तरफ पांच लेयर हैं। लेयर वन हो जाएगा, लेयर टू हो जाएगा, लेयर थ्री हो जाएगा, लेयर फोर हो जाएगा, लेयर फाइव हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं। अब मेरी बातों को ध्यान से सुनो। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि सपोज कर लेते हैं गाइस, ये है, देखो ध्यान से, पहली लेयर के बारे में बताने वाला हूं। ये हमारा बीच में क्या पड़ेगा, इक्वेटर। हाँ गाइस आप सारे बच्चे सही हो, दो सेकंड के लिए गाइस रुक जाओ। सपोज करो ये है हमारा यहाँ पे बीच में इक्वेटर, भूमध्य रेखा, ये है इक्वेटर जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं भूमध्य रेखा। इस तरफ पड़ जाएगा आपका एक पोल, एक ध्रुव, नॉर्थ पोल, और इस तरफ पड़ जाएगा आपका साउथ पोल। अब इस बातों को मेरी ध्यान से सुनना, इस बातों को मेरी ध्यान से सुनना। ओके मंदाकिनी, ज्योतिरादित्य, उसके ऊपर अपन आएंगे बाद में, पर पहले यहाँ पर आप सारे बच्चे देखना ये मैं क्या बता रहा हूँ, अभी मैं आपको समझाऊंगा। देखो गाइस, मैं आपको एक बात पहले ही बता चुका हूं कि जो जो काम होगा नदर्न हेमिस्फीयर में वही काम होगा सदर्न हेमिस्फीयर में। जो आयनोस्फीयर जो जो आपका उत्तरी गोलार्ध में होगा वही आपका दक्षिणी गोलार्ध में होगा, यस और नो। तो मैं दोनों तरफ पोल की एनालिसिस नहीं करूंगा, मैं किसी भी एक साइड का पोल ले लूंगा और उसके बेसिस पर मैं एनालिसिस करूंगा। तो चलो एक साइड मैं यहाँ पे ले लेता हूं पोल, आई होप सारे बच्चों को दिख रहा होगा पोल, और दूसरे साइड में लिख लेता हूं इक्वेटर। दूसरे साइड में क्या लिख लेता हूं, इक्वेटर। और गाइस अगर हम लोग बात करें, सारे बच्चे बस ध्यान से सुनते जाना, जो बच्चे आज की क्लास नहीं कर रहे हैं मैं उनको यही बोलूंगा कि ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब गाइस अगर बात करूं, ये है हमारी लेयर नंबर वन, सारे बच्चे फोकस करें, ये है हमारी लेयर नंबर वन। और अगर आप लोग ध्यान से देखें, इक्वेटर पर इसमें हाइट ज़्यादा है, लगभग इसकी हाइट है 18 किलोमीटर, और गाइस पोल पर इसकी हाइट कम है और नियर अबाउट कितनी है, 8 किलोमीटर। नियर अबाउट कितनी है, 8 किलोमीटर। ऐसा क्यों है, तो ये आप मेरी बात को ध्यान से समझो। देखो आप जानते हो इक्वेटर के पास में हवा गर्म होगी, इक्वेटर के पास में हवा गर्म होगी, यस और नो। तो यहाँ पर हवा ज़्यादा हाइट तक ऊपर उठेगी, यहाँ पर हवा ज़्यादा हाइट तक ऊपर उठेगी, यस और नो। जबकि जो पोल होते हैं वो ठंडे होते हैं, तो यहाँ पर जो हवा होती है वो कम हाइट तक ऊपर उठेगी, यस और नो। यहाँ पर जो हवा होगी वो कम हाइट तक ऊपर उठ पाएगी, और इसी यही वाला जो जोन होता है गाइस, इसको हम लोग बोलते हैं ट्रोपोस्फियर। ये होता है फर्स्ट लेयर। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि अर्थ का नियरेस्ट कौन सा है। अर्थ का जो नियरेस्ट होता है गाइस, अगर मैं बात करूं अर्थ का जो नियरेस्ट लेयर होता है वो लेयर क्या होता है गाइस, उसको बोलते हैं ट्रोपोस्फियर। और बचपन से आप पढ़ रहे हो यार, ये आपको मालूम होना चाहिए, पर फिर भी मैंने आपको बता दिया कि जो पोल होते हैं, जो ध्रुव होते हैं, वहां पे ठंडा होता है, तो ठंडा होता है तो हवा ज्यादा ऊपर नहीं उठ पाती है, यस और नो। जबकि इक्वेटर पर गर्मी ज्यादा होती है तो हवा ज्यादा उठ पाती है। तो पोल में अगर मैं बात करूं, जो लेयर नंबर वन होगी वो क्या होगी, लेस वाइडर होगी, वो लेस वाइडर होगी, और इक्वेटर पर वो बोल सकते हो ज्यादा वाइडर होगी, यस और नो, मोर वाइडर होगी। हेलो स्नेह, ओके थैंक यू अंकित, हम कर रहे हैं बिल्कुल। आसिफ, आसिफ समझ में आया क्या जो मैंने बोला आपको? आसिफ ये समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? जो ध्रुव होते हैं, पोल को अपन हिंदी में क्या बोलते हैं, ध्रुव। तो ध्रुव जो होते हैं ठंडे होते हैं, जब ठंडा होता है तो हवा ज्यादा ऊपर नहीं उठ पाती है, यस और नो। आई होप आसिफ को समझ में आ रहा होगा, यस और नो। और इक्वेटर पे बात करूं तो यहां पर गाइस टेम्परेचर ज्यादा होता है तो हवा ज्यादा ऊपर उठ जाती है। आई होप बात समझ में आनी चाहिए। मुझे पता है ये बचपन के पाप हैं, यस और नो, मुझे बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि बचपन में ये कॉन्सेप्ट क्लियर किया ही नहीं गया, बचपन में रटा दिया गया था, यस और नो। अगर अभी क्लियर हो गया हो तो मुझे बता दो गाइस, अभी अगर सबको क्लियर हो गया तो मुझे बता दो। सपोज करो ये हवा है, तो आप जानते हो कि पोल के पास जो है हवा वो बहुत ऊपर तक नहीं उठती, जबकि इक्वेटर के पास जो हवा है वो ज़्यादा गर्मी होने की वजह से ज़्यादा ऊपर उठ जाती है। और इसीलिए मैं बात करूं तो ट्रोपोस्फियर जो है इसकी विड्थ जो है, इसकी जो चौड़ाई जो है वो पोल के पास यानी कि ध्रुवों के पास कम होगी, जबकि अगर मैं बात करूं गाइस इक्वेटर के पास ये विड्थ थोड़ी ज़्यादा होगी।
क्लियर है या नहीं है आसिफ, एक बार कमेंट करके बताना भाई, मैं आपके कमेंट का वेट कर रहा हूं। हाँ सर क्लियर है। सौरभ, दुर्लभ, रितेश, रिया, अतुल, अनिकेश, सरस, स्नेह, अंकित। आसिफ ने कमेंट नहीं किया, आसिफ समझ में नहीं आया क्या भाई, तो एक बार बताओ। ऐश्वर्या क्लियर है, अनिकेश ओके, शिवानी क्लियर है। अब मैं आगे चलता हूं, ठीक है। तो गाइस ये एक रीज़न है और इसीलिए ये थोड़ा सा तिरछा बना होता है, ये थोड़ा सा, और इसलिए देखो गाइस ये पोल पे एक तरफ मैं पोल की तरफ एनालिसिस कर रहा हूं, एक तरफ मैं इक्वेटर की तरफ एनालिसिस कर रहा हूं, बिल्कुल। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि होता क्या है। यहां पर ना टेम्परेचर आपको बताऊं लगभग माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस देखने को मिलता है, ठीक है। ओके गाइस, ओके गाइस, ठीक है। और अगर गाइस मैं बात करूं यहां पर, अगर मैं बात करूं यहां पर मैं बात करूं यहां पर अगर गाइस मैं बात करूं जो टेम्परेचर है वो नियर अबाउट आपको देखने को मिलेगा माइनस एटी डिग्री सेल्सियस। ये वाला फिगर कैसे आया बेटा, ये बचपन से आप पढ़ रहे हो। अब एक बात आओ, मैं इस फिगर को अगर यहाँ से काट कर लूँ तो ये देखो, ये देखो इधर ध्यान से, ये इक्वेटर वाली हाइट देख लो, यहाँ ध्यान से, ध्यान से देखना निकेश, ये इक्वेटर वाली हाइट देख लो और ये पोल वाली हाइट देख लो, इतनी, ये पोल एक तरफ, ये इक्वेटर एक तरफ, ये आ गया फिगर, ये लो। और इतना पता है आपको कि जो एनालिसिस मैं इधर करूंगा वही सेम एनालिसिस इधर होगा। यस और नो, बात समझ पा रहे हो क्या यार? इतना क्लियर बता रहा हूं भाई, इतना क्लियर तुमको कोई बताएगा नहीं, इतना मैं जानता हूं, इससे बेटर वे नहीं हो सकता गाइस, एकदम सिंपल वे में बता दिया मैंने। मैंने फिर बता रहा हूं, ये देखो ये पोल वाला है, ये इक्वेटर वाला है। इक्वेटर पे हाइट ज़्यादा है, पोल पे हाइट कम है, क्यों है ये मैंने बता दिया। तो ये देखो ये फिगर ऐसा बन गया, ठीक, ये फिगर ऐसा बन गया और यही फिगर मैंने यहाँ पे बना करके दिखाया है। तो गाइस ये है लेयर नंबर वन और इसको बोलते हैं ट्रोपोस्फियर, इसको अपन लोग बोलते हैं troposphere, this is T, troposphere. और यहाँ पर हाइट के साथ साथ टेम्परेचर घटता है, अभी मैं ये आपको और बताऊंगा, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनो, डायग्राम एक एक करके पूरा करेंगे। तो गाइस ये हमारा हो जाएगा फर्स्ट लेयर, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रोपोस्फियर। क्या बोलते हैं? ट्रोपोस्फियर। और हिंदी में इसको बोलते हैं क्षोभ मंडल। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? क्षोभ मंडल। और गाइस सबसे पहला पॉइंट जो आपके एग्जाम में आया है कि अर्थ के अर्थ के सरफेस से जो नियरेस्ट लेयर है वो कौन सी है गाइस? तो आप बच्चों ने देखा है कि यही वाली है नियरेस्ट लेयर, यही वाली है नियरेस्ट लेयर। क्या इस पॉइंट पे किसी बच्चे को कोई इशू है क्या? यही वाली है नियरेस्ट लेयर, ठीक है ना, यही वाली है नियरेस्ट लेयर। अगर मैं बात करूं ट्रोपोस्फियर का, और आप लोग पेपर उठा करके देखो ये क्वेश्चन कितने बार आया, इसको अपन लोग बोलते हैं क्षोभ मंडल।
Thank you Shivani. अगर हम लोग बात करें गाइस तो ये देखो, ये है लेयर नंबर वन, और इस वाली लाइन को आप बचपन से जानते हो, इसको बोलते हैं ट्रोपोपाउज। ट्रोपोपाउज, जहां पर ट्रोपोस्फियर खत्म हो रही है उसको बोलते हैं ट्रोपोपाउज, ठीक है। तो ये वाला एरिया आपको फोकस करना है, ये वाला एरिया आपको फोकस करना है। This is troposphere, this is troposphere. Okay guys, okay, troposphere. अब गाइस अगर बात करूं, इसको हिंदी में क्षोभ मंडल बोलते हैं। अगर हम लोग बात करें फ्रेंड्स तो ये ट्रोपोस वर्ड का मिक्स मतलब क्या होता है? ये जो वर्ड है ट्रोपोज, ट्रोपोज, इसका मतलब होता है गाइस, अगर मैं बात करूं, ये जो वर्ड है ट्रोपोज, ट्रोपोज, इसका मीनिंग ही होता है मिक्सिंग, इसका मीनिंग ही होता है मिक्सिंग। और बेसिकली यहाँ पे मिक्सिंग किसकी हो रही है गाइस, तो यहाँ पे मिक्सिंग होती है एयर की, गर्म हवाओं की और ठंडी हवाओं की यहाँ पे मिक्सिंग होती है। और जब भी इस तरीके की मिक्सिंग होती है, गर्म हवाएं मिल रही, ठंडी हवाएं मिल रही हैं, यानी कि वेदर एक्टिविटीज हो रही हैं, हाँ या ना, यहाँ पर ही क्या होंगी, वेदर एक्टिविटीज हो रही हैं। ये बात मानोगे या नहीं मानोगे? मौसम संबंधी घटनाएं भी यहीं हो रही हैं, यस और नो। गर्म हवाएं ठंडी हवाएं आपस में मिल रही हैं, वेदर एक्टिविटीज हो रही है। इनफैक्ट मैं बोल सकता हूं कि 99% जो क्लाउड होते हैं, जो बादल होते हैं, वो भी यहीं पाए जाते हैं। 99% जो क्लाउड होते हैं, जो बादल होते हैं, बिल्कुल यहीं पाए जाते हैं गाइस, ठीक है। और अगर गाइस मैं बात करूं ट्रोपोस्फेयर की, तो यहां पर क्या होता है, एक चीज चलता है जिसको आप बोलते हो लैप्स रेट। सारे बच्चे इस बात पे फोकस रखें, इसको अपन लोग बोलते हैं lapse rate. And what is lapse rate? If I am talking about lapse rate, तो होता क्या है, जब भी आप 165 मीटर ऊपर जाओगे, जब भी आप 165 मीटर ऊपर जाओगे तो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर डाउन होता चला जाएगा। This is called lapse rate. Okay guys, this is called lapse rate. और यही लैप्स रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यही लैप्स रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कैसे गाइस, ये देखो सारे बच्चे ध्यान से, आप 8 किलोमीटर हाइट तक गए तो टेम्परेचर है माइनस फोर्टी फाइव, और आप 18 किलोमीटर हाइट तक गए तो टेम्परेचर है माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस। अब I hope यहाँ पे कोई ऐसा पप्पू नहीं होगा जो बोलेगा कि माइनस एट्टी जो टेम्परेचर होता है वो ज्यादा होता है किससे, माइनस फोर्टी फाइव से, है ना। प्लीज ऐसा मत बोलना यार, अगर आप ऐसा बोल रहे हो यार तो फिर अभी आप जो है पप्पू हो, ठीक है। तो याद रखना माइनस फोर्टी फाइव जो टेम्परेचर है, यस और नो, प्लीज इस बात को समझना, सॉरी, जो माइनस फोर्टी फाइव जो टेम्परेचर है ये क्या हो रहा है, धीरे धीरे टेम्परेचर कम हो रहा है। मैं ही उल्टा बोल दिया यहाँ पे। यहाँ पर देखो ये माइनस फोर्टी फाइव है और ये माइनस एट्टी, तो जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हो गाइस तो यहाँ पर मैंने साफ साफ बना दिया है कि टेम्परेचर क्या हो रहा है, डाउन हो रहा है। इसको मैं थोड़ा अच्छे कलर से लिख देता हूँ कि ट्रोपोस्फियर में यहाँ पे क्या चल रहा है, लैप्स रेट, हाइट के साथ साथ टेम्परेचर कम हो रहा है। मैंने करेक्ट कर दिया यहाँ पे एक एक करके। ये बात सबको समझ में आ रही है, हाइट के साथ टेम्परेचर कम हो रहा है और कौन सी लेयर में ऐसा हो रहा है, तो आंसर हो जाएगा ट्रोपोस्फियर में, हाइट के साथ साथ टेम्परेचर कम हो रहा है।
अब गाइस आप सारे बच्चे इस बात पे फोकस करना कि वेदर एक्टिविटीज सारी यहीं पर होती हैं, वेदर एक्टिविटीज सारी यहीं पर होती हैं, क्लाउड सारे यहीं पर बनते हैं। यस और नो, ये बात आपको फोकस करके रखना है। ये सारी बात आप लोगों को पता चल गई है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। किलोमीटर्स भी मैंने आपको वहां पे लिख दिया। अच्छा, यहाँ पे पोल नहीं दिख रहा है डायग्राम में, डायग्राम में पोल नहीं दिख रहा है बेटा, तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर हो सकता है आपको ना दिख रहा हो, तो ये बेटा सॉरी अगर मैं बात करूँ, ये यहाँ पे आपको पोल है, ये पोल वाला एरिया है, ये साइड पोल वाला एरिया है और दूसरे साइड आपका इक्वेटर वाला एरिया है, दूसरे साइड आपका इक्वेटर वाला एरिया है। तो इस पे आप में से कोई भी बच्चा घबराएगा नहीं, इसको आप लोग समझेंगे, ठीक है ना। इसको आप सारे बच्चे यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। ओके गाइस, तो इतनी बातें आपको मालूम होना चाहिए ट्रोपोस्फियर के बारे में। देन गाइस हम लोग मूव करते हैं अपनी सेकेंड लेयर में। देन गाइस हम लोग मूव करते हैं अपनी सेकेंड लेयर में, और सेकेंड लेयर का नाम हो जाएगा स्ट्रेटोस्फियर। बिल्कुल फ्रिक्शन लेयर वगैरह, टेंशन है ना, तो सेकेंड लेयर हो जाएगी हमारी स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, और इसका हिंदी में मतलब होता है समताप मंडल। स्ट्रेटोस्फियर को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? समताप मंडल। स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर को हम लोग हिंदी में, स्ट्रेटोस्फियर को, स्ट्रेटोस्फियर को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? समताप मंडल। यस और नो, क्या बोलते हैं गाइस? समताप मंडल। याद रखना सारे बच्चे, स्ट्रेटोस्फियर को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? समताप मंडल। तो गाइस अब मैं क्या करता हूं, ये स्ट्रेटोस्फियर बना लेता हूं। यहाँ पे सारे बच्चे यहाँ पे ध्यान देना, सारे बच्चे यहाँ पे एक बार फोकस करेंगे। ये आ गई आपकी layer number two, that is stratosphere. ये आ गई आपकी layer number two, that is stratosphere. और गाइस इसकी हाइट होती है कितनी? 50 किलोमीटर। इसकी हाइट होती है लगभग 50 किलोमीटर, बिल्कुल बिल्कुल इसकी हाइट होती है 50 किलोमीटर, ठीक है। एक सेकेंड गाइस, आप लोग कुछ चीज़ें नहीं देख पा रहे हो तो एक सेकेंड मैं इसको आपको शो करने के लिए इस चीज़ को ही हटा देता हूँ ताकि आप लोग को इमेज क्लियर दिखे। अब आप लोग को इमेज क्लियर दिख रही होगी, ठीक है। तो गाइस अब आप लोग मुझे बताओ कि अब इमेज क्लियर दिख रही है या नहीं, एक बार मुझे कमेंट करके बता देना, ठीक है। अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना। यहां पर मैं लिख देता हूं गाइस कि ये है हमारी लेयर नंबर टू, ये है हमारी लेयर नंबर टू और इसका नाम है स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर बिल्कुल। और गाइस यहां पर टेम्परेचर आपको देखने को मिलता है near about somewhere zero degree Celsius. यहां पर टेम्परेचर आपको देखने को मिलता है जीरो डिग्री सेल्सियस। ऐसा क्यों, ये मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, उसके पीछे उसको घबराना मत, ये अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। ये है हमारा लेयर नंबर टू, ये है हमारा लेयर नंबर टू और लेयर नंबर टू का नाम है स्ट्रेटोस्फियर। और यहाँ पे टेम्परेचर आप देखो गाइस, यहाँ पे आपको टेम्परेचर बढ़ रहा है, यहाँ पर आपको टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिख रहा है।
यहाँ पर आपको टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिख रहा है। अब गाइस अगर मैं बात करूं, यहीं पर आपको क्या देखने को मिलेगा गाइस, यहीं पर आपको देखने को मिलता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो कि स्ट्रेटोस्फीयर के लोअर पॉइंट, लोअर पॉइंट्स में आपको देखने को मिलेगा, और ये कोई और नहीं है गाइस, ये है आपकी ओजोन। और ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में दसों बार पूछा जा चुका है कि ओजोन लेयर कौन से पार्ट में पाई जाती है। तो गाइस यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं कि जो स्ट्रेटोस्फीयर है यहीं पर हमको इसके लोअर पोर्शन में हमको कौन सी गैस देखने को मिलती है, that is ozone. हाँ भाई, अगर दुर्लभ रॉय अगर मैं बात करूं तो देखो स्ट्रेटोस्फीयर जो है वो लगभग इक्वल हाइट हो जा रहा है, स्ट्रेटोस्फीयर इक्वल हाइट हो रहा है बिल्कुल। भाई टिंकू आप थोड़ा लेट आए हो, मैंने ऑलरेडी इसको एक्सप्लेन कर दिया है, आप क्लास के बाद इसको देख लेना क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, है ना। मैंने इस पॉइंट को ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है कि वो टिल्टेड क्यों है और यहाँ पर इक्वल क्यों है। तो आप थोड़ा सा लेट आए हो, ठीक है, एक बार पुरानी ये जो क्लास है ना इसको थोड़ा सा पीछे जा करके देख लेना। और मैं यहाँ पर एक पॉइंट और ऐड कर देता हूँ, आप लोग को बाद में ना हो। एक तरफ है पोल और एक तरफ है इक्वेटर, यस और नो। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो पोल में ये लेयर है ये कैसी गाइस, ये नैरो है, ये नैरो है, और इक्वेटर में ये लेयर कैसी है, वाइडर है, है ना। क्यों है ये मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। ये टिल्ट वाला पॉइंट सबको समझ में आ गया, जो बच्चे शुरू से हैं, जो बच्चे लेट आए बेटा थोड़ा सा एक बार देख लेना आप लोग क्लास को जाकर के। अब मेरी बात को सुनो ध्यान से। अब ये जो ओजोन करता है, ये ओजोन क्या करता है गाइस, ओजोन क्या करता है, ये एब्जॉर्ब करता है यूवी रेस को, यानी कि पराबैंगनी किरणों को। किसको एब्जॉर्ब कर रहा है गाइस, यूवी रेस को, यानी कि पराबैंगनी किरणों को। और अगर ये यूवी रेस को एब्जॉर्ब करेगा, आप सारे बच्चे खुद ही बता दो, अगर ये यूवी रेस को एब्जॉर्ब करेगा तो टेम्परेचर बढ़ेगा या घटेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। और यही पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हो कि माइनस एटी जो टेम्परेचर कम हो रहा था यहाँ पे, ट्रोपोस्फियर में टेम्परेचर कम हो रहा था हाइट में, और जैसे ही आप स्ट्रेटोस्फीयर पहुंचे तो देखो यहाँ पे टेम्परेचर जीरो हो गया। क्यों? क्योंकि सारी जो गर्मी थी, जो सारी जो हीट थी वो एब्जॉर्ब कर गया है कौन, ओजोन। यस और नो, ओजोन। और गाइस यही कारण होता है, ओजोन के कारण अगर मैं गाइस बात करूं तो होता क्या है कि यहां पर जो ओजोन होने के कारण ही यहां पर आप बोल सकते हो गाइस की जो चीजें हैं, जो क्लाइमेट वगैरह सब कुछ है वो कैसा स्टेबल है, स्टेबल है। यहाँ पर हर चीज स्टेबल है। जैसे कि अगर मैं बात करूं क्या यहाँ पर वेदर एक्टिविटीज होंगी क्या? सारे बच्चे मुझे एक बार कमेंट करके बता दो कि क्या स्ट्रेटोस्फीयर में वेदर एक्टिविटीज होंगी या नहीं होंगी। तो गाइस आपको याद रखना है कि यहाँ पर वेदर एक्टिविटीज नहीं होंगी। वेदर एक्टिविटीज सारी कहाँ पर होती है? ट्रोपोस्फियर में होती है गाइस। और दैट्स वाई गाइस एक क्वेश्चन आता है कि हमारे जो एयरक्राफ्ट हैं वो कौन सी लेयर में फ्लाई करते हैं, तो ये आंसर हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा एयरक्राफ्ट जो है, जो वायुयान है वो इसी लेयर में फ्लाई करते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्लाइमेट कैसा है, स्टेबल है, है ना। अगर मैं बात करूं ओजोन के नीचे जो है पूरा का पूरा जो एरिया है वो कैसा स्टेबल है, before about troposphere and below ozone पूरा का जो एरिया है वो स्टेबल है, यस और नो। तो आराम से यहां पर हमारे एयरक्राफ्ट फ्लाई करते हैं। आप सारे बच्चे बताओ इस पॉइंट पे अग्री करते हो या नहीं, इस पॉइंट पे आप अग्री करते हो या नहीं करते हो? बिल्कुल, यहां पे प्लेन उड़ेंगे नहीं उड़ेंगे? सारे बच्चे मुझे एक बार कमेंट करके बता दो, मेरे ख्याल से उड़ेंगे, यस और नो, एयरक्राफ्ट फ्लाइंग, क्योंकि देखो मैंने आपके सामने यहाँ पे प्रूफ करके बताया है कि कैसे होगा, यस और नो गाइस। सारे बच्चे स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन मिलेगी, स्ट्रेटोस्फीयर में, हाँ सौरभ, हाँ दैट्स वाई ये रीजन है कि ये गुड है for flying aircraft, yes और नो। दैट्स वाई यहाँ पर आपको एयरक्राफ्ट फ्लाई करते हुए दिखते हैं। एक बार यार मुझे बता दो यार, एक बार एक्नॉलेज कर दो कि सर समझ में आ रहा है, एक बार सारे बच्चे एक्नॉलेज कर दो कि हाँ सर समझ में आ रहा है। Aishwarya, Pankaj, Ritesh, Saurabh, Rakesh, Durlabh, near success, Riya, no atmosphere, no friction. अगर मैं गाइस बात करूं यहाँ पे वेदर एक्टिविटीज नहीं है तो कोई फ्रिक्शन नहीं, यहाँ पे वेदर एक्टिविटीज नहीं है। एक नोट करते हैं, ये जो ओजोन है, ये जो ओजोन है इसकी थिकनेस को किससे मेजर करते हैं? इस ओजोन की थिकनेस को किससे मेजर करते हैं, कोई बता सकता है? तो वो है डॉब्सन। ओजोन की थिकनेस को आप मेजर करते हो जिस यूनिट से, वो यूनिट कौन सी है? ओजोन की थिकनेस को आप जिस यूनिट से मेजर करते हो उस यूनिट को बोलते हैं डॉब्सन। और ये भी एग्जाम में कई बार आ चुका है कि ओजोन की थिकनेस को आप किससे मेजर करते हो, तो याद रखना गाइस डॉब्सन से आप मेजर करते हो ओजोन लेयर की थिकनेस को, ठीक है ना। डॉब्सन से आप मेजर करते हो ओजोन लेयर की थिकनेस को। डन गाइस, बिल्कुल बिल्कुल। अब फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं तो आपको एक बात का ध्यान में रखना है कि कभी-कभी ये क्वेश्चन आ जाता है, लार्जेस्ट, लार्जेस्ट जो होल हो रहा है जो है कहां पर है, वो अंटार्कटिका में है, और इसीलिए ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा आपको स्किन कैंसर देखने को मिलता है। और ये क्यों हो रहा है गाइस, लार्जेस्ट होल हो रहा है, किस पे हो रहा है गाइस आप जानते हो, ये लार्जेस्ट होल हो रहा है किसके ऊपर, ओजोन लेयर पे, ये हो रहा है ओजोन लेयर में।
और अगर गाइज मैं आपसे बात करूं कि ओजोन लेयर में होल जो होता है वो क्यों होता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसका आंसर है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। क्यों होता है गाइस? क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, जैसे रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, यस और नो। This is unit, ये यूनिट है। As we grow up temperature reduces and height of air is less near pole compare to equator. अगर मैं बात करूं मिस्टर टिंकू, तो जैसे जैसे हम लोग इक्वेटर में जाते हैं तो इक्वेटर में हवा गर्म होने के कारण ज़्यादा ऊपर उठ जाती है। और अगर मैं गाइस करूँ बात करूँ पोल की, तो पोल में हवा बहुत ऊपर उठ नहीं पाती क्योंकि वहाँ पे ठंडा होता है, that's why वो टिल्टेड है। और एक बार आप लेक्चर को प्रीवियस करके देखोगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ठीक है ना। तो गाइस याद रखना क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स के कारण ही, और वो यूनिट है, यूनिट है किसकी, ओजोन लेयर की थिकनेस को मेजर करने के लिए। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण ओजोन लेयर में होल हो रहा है। और गाइस आपको एक बात याद रखनी है कि ओजोन लेयर से की थिकनेस को रोकने के लिए ही लाया गया था Montreal protocol. Montreal protocol, protocol मतलब होता है सेट ऑफ रूल। और मॉन्ट्रियल एक शहर है, कहां पर? कनाडा में। मॉन्ट्रियल एक शहर है कनाडा में, जहां पर लोगों ने बोला कि हमको भाई ओजोन लेयर के डिप्लीशन को रोकना है, ओजोन से रिलेटेड। तो याद रखना ओजोन लेयर के डिप्लीशन को रोकने के लिए, ओजोन लेयर के डिप्लीशन को रोकने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल था? तो आंसर हो जाएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था। और क्योटो प्रोटोकॉल क्या है? वो ग्रीन हाउस गैसेस को, को के जो एमिशन है उसको कम करने के लिए है, या फिर आप बोल सकते हो जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है उसको कम करने के लिए है, ठीक है ना। हाँ जी, तो क्लाइमेट बोलूं या फिर ग्रीन हाउस बोलूं तो उसके लिए हो जाएगा क्योटो। और क्योटो की स्पेलिंग क्या होती है गाइस? क्योटो एक शहर है जापान में। एक काम करते हैं, एक छोटा सा नोट बना करके यहाँ पे डाल देते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए क्योटो, तो याद रखना सारे बच्चे, क्योटो प्रोटोकॉल क्या होता है, तो क्योटो प्रोटोकॉल किससे है, या तो आपसे पूछ लिया जाएगा तो green house gases, green house gases के लिए हो जाएगा, और अगर ग्रीन हाउस गैसेस नहीं आएगा तो ग्लोबल वार्मिंग बोल सकते हो, या फिर आप क्या बोल सकते हो, climatic change, climatic change, global warming बोल सकते हो, या फिर क्लाइमेटिक चेंज आप बोल सकते हो। क्योटो प्रोटोकॉल। और क्योटो एक शहर है, और ये शहर कहां पर है? जापान। ये शहर कहां पर है? जापान, ठीक है ना। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, चलो। हाँ भाई सबको पता है कि भाई रिकवर हुआ था, बट अभी भी अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। अभी भी अगर मैं बात करें गाइस, जो भी अगर आपको सबसे बड़ा होल है ये मिलेगा, टेंशन मत लो, थोड़े दिन रुक जाओ, जैसे ही ये पूरा इंडस्ट्री ओपन हो रहा है ये वापस हो जाएगा, उसके लिए घबराने की आपको कतई ज़रूरत नहीं। हाँ तो गाइस ये थोड़ी बातें आपको समझ में आई स्ट्रेटोस्फीयर के बारे में। और स्ट्रेटोस्फीयर में अब हो क्या रहा है इस बात को यहाँ पे मुझे आपको समझाने के लिए ये वाला डायग्राम मैं दोबारा ले रहा हूँ। अब सारे बच्चे इस डायग्राम पे फोकस करो, सारे बच्चे इस डायग्राम पे फोकस करो। तो अगर ये वाला जो डायग्राम आप यहाँ पे देख पा रहे हो, देखो ये पूरी जो हीट है, ये जो पूरी आप हीट देख रहे हो यहाँ पे, पूरी हीट जो है एब्जॉर्ब कर रहा है, जो पूरा का पूरा सन का आइसोलेशन आ रहा है, जो रेडिएशन आ रहा है वो ये एब्जॉर्ब कर रहा है, तो यहाँ पे गर्मी बढ़ रही है। That's why यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ा और यहाँ पे टेम्परेचर कितना दिख रहा है, जीरो डिग्री सेल्सियस आपको टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। जीरो डिग्री सेल्सियस आपको यहाँ पे टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। ठीक है गाइस, जीरो डिग्री सेल्सियस यहाँ पर आपको टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। ठीक है ना, ठीक है, चलें अब गाइस अगर हम लोग बात करें, अब अगर गाइस हम लोग बात करें यहाँ पे, ठीक है, अब अगर गाइस मैं यहाँ पे बात करूं, ये इतनी बात आप सबको समझ में आ गई, इतनी बात आप सबको समझ में आ गई है। अब इसके ऊपर और चलें, इसके ऊपर और चलें तो क्या मिलेगा आपको, इसके ऊपर और चलें तो क्या मिलेगा आपको, इसको क्या हो गया, हाँ थर्ड लेयर आ जाएगी। अब थर्ड लेयर हो जाएगी और ये कौन सी हाइट पे मिलेगी, ये हो जाएगा 80 किलोमीटर। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि अब यहाँ पे टेम्परेचर फिर से कम होने वाला है और यहाँ पे माइनस में टेम्परेचर जाने वाला है। और गाइज ये है लेयर नंबर थ्री, ये है लेयर नंबर थ्री और इस लेयर का नाम हो जाता है गाइस मीजोस्फीयर। इसका नाम हो जाएगा मीजोस्फीयर, मध्यमंडल इसको हिंदी में बोलते हैं। मीजोस्फीयर इसको अपन हिंदी में बोलते हैं मध्यमंडल। मीजोस्फीयर अपन इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, मध्यमंडल। तो चलो बात कर लेते हैं मीजोस्फीयर के बारे में, यानी कि मध्यमंडल के बारे में। यहाँ पे टेम्परेचर आपको कम होता हुआ दिखेगा। क्यों कम होता हुआ दिखेगा मैं ये आपको बताता हूँ। यहाँ पर टेम्परेचर आपको कम होता हुआ दिखेगा। अब गाइस अगर मैं बात करूं मीजोस्फीयर के बारे में, मीजोस्फीयर के बारे में गाइस अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे अपन एक हेडिंग डाल लेते हैं, third layer, layer number three, that is mesosphere, that is mesosphere, Hindi में अपन इसको बोलते हैं मध्य मंडल। हाँ, अगर मैं बात करूं मीजोस्फीयर, मीजोस्फीयर क्या हो गया भाई, layer number second stratosphere 50 kilometre, तो भाई 50 किलोमीटर ही तो लिखा हुआ है दोस्त। अगर आप बात करो इसको क्या हो रहा है मेरे, हाँ यहाँ पर ध्यान अगर आप लगाओ तो देखो ये आपको स्ट्रेटोस्फीयर कहाँ तक दिख रहा है, 50 किलोमीटर तक दिख रहा है। ये देखो स्ट्रेटोस्फीयर 50 किलोमीटर ही तो दिख रहा है। उसका थर्ड वाला लेयर कहाँ तक दिख रहा है, 80 किलोमीटर तक दिख रहा है। क्लियर हो जाना चाहिए। हाँ जी, हाँ, तो अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आप क्या देखोगे मीजोस्फीयर में, देखो हो क्या रहा है गाइस कि जो भी आप जैसे जैसे ऊपर जा रहे हो, जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हो तो जो मीजोस्फीयर वाला लेयर है, मीजोस्फीयर वाला लेयर है, वहां पर आपको बहुत ज़्यादा गर्मी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जो हीट है वो ऑलरेडी, हीट जो है वो ऑलरेडी कहाँ खींची जा चुकी है गाइस, इस वाले लेयर में, जहाँ जिसको अपन क्या बोलते हो, ओजोन लेयर। ओजोन लेयर जो स्ट्रेटोस्फीयर है वहां पर आ चुकी है। ये लेयर में टेम्परेचर कम होता चला जाएगा और ना ही यहाँ पे आयंस है। देखो यहाँ पे अगर आयंस अवेलेबल होते तो भी ये गर्म होता है, तो ना तो यहाँ पे आयंस है, ना यहाँ पे गाइस अगर हम लोग बात करें तो ना तो यहाँ पर, ना तो यहाँ पे आपको आयंस मिल रहे हैं कि आयन होंगे तो आयनाइजेशन होने लगेगा और गर्म होगा, ठीक है। और ओजोन लेयर यहाँ होने के कारण यहाँ पे सारी गर्मी यहाँ पर, ये वाले एरिया जो है यहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम देखने को मिलेगा। जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे टेम्परेचर कम हो रहा है, और आप देखो यहाँ जीरो से टेम्परेचर कितना हो गया, माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस यहाँ पे टेम्परेचर हो चुका है। और इसका पहला क्वेश्चन तो यही आ जाता है, क्या आ जाता है कि हमारे एटमॉस्फेयर का लोएस्ट टेम्परेचर कहाँ पर मिलता है, हमारे एटमॉस्फेयर का लोवेस्ट टेम्परेचर आपको कहाँ पर देखने को मिलता है, तो आंसर हो जाता है मीजोस्फीयर। और ये कितना होता है, ये माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आपको देखने को मिल रहा है, माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करूं गाइस तो इसका एप्लीकेशन क्या है, ये लेयर हमको करती है प्रोटेक्ट, किससे, तो गाइस आंसर है मीटियोर्स से, उल्काओं से। जो उल्काएं होती हैं, जो उल्काएं होती हैं उनसे ये लेयर हमको बचाती है। कैसे बचाती है, देखो गाइस अभी मैं आपको बता देता हूँ होता क्या है, अभी थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊंगा। ऊपर वाला जो एरिया देख रहे हो यहाँ पर टेम्परेचर जो होगा वो थाउजेंड्स ऑफ डिग्री सेल्सियस होगा। तो बहुत जो अर्थ, कल मैंने आपको, कल या परसों मैंने आपको बताया था, जो मीटियोर्स होते हैं, उल्काएं होते हैं, वो अर्थ का जो ग्रेविटेशन फोर्स होता है वो अपने अंदर खींच लेता है। तो ऊपर देखो, ऊपर यहाँ पे आ रही है मीटियोर्स, यहाँ पे आ गए, यस और नो, काफी गर्मी से आ रहे हैं और फिर एकदम ठंडी जगह पे पहुंच गए और बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होगा मीजोस्फीयर में और उन मीटियोर्स में, उन उल्काओं में लग जाएगी आग, और ला आग लगने के बाद वो जलते हुए टूटते हुए दिखेंगे। और फिर क्या होगा, जब वो जलते हुए टूटते हुए दिखते हैं तो लोग उनको टूटते हुए तारे कहते हैं, यस और नो। इन्हीं को लोग टूटते हुए तारे कहते हैं, यानी कि इन्हीं को लोग क्या कहते हैं, शूटिंग स्टार कहते हैं, और लोग दुआएं मांगने लगते हैं। और मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो खुद टूट गए वो दूसरे की दुआ पूरी नहीं करते। तो हमको मीटियोर्स से कौन बचाता है गाइस, तो आंसर हो जाएगा मीजोस्फीयर। हाँ बिल्कुल, यहाँ पे फ्रिक्शन इतना ज्यादा हो जाएगा, तो सोचो वहां पे ठंडा, यहाँ पे सॉरी ऊपर गर्म नीचे ठंडा, तो इतना ज्यादा फ्रिक्शन होता है कि इसमें आग लग जाती है और ये टूट जाते हैं। तो गाइस हमको शूटिंग स्टार से, टूटते हुए तारों से कौन बचाता है, तो आपको बताना मीजोस्फीयर बचाता है।
सर हीट रेस तो ऊपर से आ रही हैं, फिर कैसे? भाई नियर सक्सेस, यहाँ पे अगर आप बात कर रहे हो हीट रेस ऊपर से आ रही हैं, यहाँ पर अगर आपको मैं बात करूँ भाई, यहाँ पर ना तो आपको कोई ग्रीन हाउस गैसेस मिलती है, ध्यान देना। यहाँ देखो आपको क्या लगता है अर्थ में जो टेम्परेचर होता है वो सन की गर्मी के कारण होता है क्या? देखो हमारे अर्थ में जो एटमॉस्फेयर होता है ना, उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह मिलता है, जिसको आप ग्रीन हाउस गैसेस बोलते हो, वो लोग इन एनर्जी को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, उसके कारण हीट होती है। तो इस वाली हाइट पर भाई वो सब आपको मिलेंगी ही नहीं। जब वो सब मिलेंगी ही नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पे गर्मी कैसी रहेगी? याद है मरकरी, मरकरी में एटमॉस्फेयर था ही नहीं, जब एटमॉस्फेयर था ही नहीं तो कैसे होगा? तो इस वाली हाइट पे भाई कोई ऐसी चीज है ही नहीं कि वो हीट को एब्जॉर्ब करे, ठीक है। और यहाँ पर जो हीट है, जो हीट आ रही है इस वाले एरिया में, इसको ओजोन लेयर, आपका क्या बोलना चाहिए इसको, ओजोन लेयर यहाँ पे हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है, यहाँ पे जबकि ऐसा कुछ है ही नहीं, तो कहाँ से एब्जॉर्ब कर लोगे? यस और नो, बात समझ पा रहे हो? तो यहीं पर इसलिए यहाँ पे क्या है गाइस, यहाँ पे बहुत ज्यादा, यहाँ पे बहुत ज्यादा ठंडा हो जाता है। I hope बात समझ पा रहे होगे, यहाँ पे बहुत ज्यादा ठंडा हो जाता है, जबकि यहाँ पे नहीं, है ना। सन रेज जो आता है वो हीट आती है, पर उस हीट को एब्जॉर्ब करता है कौन? हमारा एटमॉस्फेयर। यस और नो? तो यहां पर ऐसा कुछ है ही नहीं। ये हो गया मीजोस्फीयर जो बहुत ज्यादा ठंडा होता है। यस और नो? तो याद रखना मीजोस्फीयर हमको बचाता है उल्काओं से, नहीं तो सीधे हमारे सर पे आके गिरता और हमारा हो जाता है स्वाहा। यस और नो, बात समझ पा रहे हो? तो ये हमको शूटिंग स्टार से बचाता है। इसके ठीक ऊपर चलेंगे तो लेयर नंबर फोर, बिल्कुल बिल्कुल, इसके ठीक ऊपर चलेंगे तो आपको मिलेगा लेयर लेयर नंबर फोर, और इसको हम लोग बोलते हैं थर्मोस्फीयर। क्या बोलते हैं? थर्मोस्फीयर, और हिंदी में इसको बोलते हैं तापमंडल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल, अर्थ जो वार्म होती है due to present of mainly green house gases, है ना, जो हमारे एटमॉस्फेयर में जो गैसेस है उनके कारण होती है। थर्मोस्फीयर जिसको आप तापमंडल बोलते हो, और यहां पर मैं आपको बता दूं कि गाइस इसी का जो लोअर पोर्शन होता है, थर्मोस्फीयर का ही जो लोअर पोर्शन होता है उसी को आप कहते हो आयनोस्फीयर, यानी कि आयन मंडल, ठीक है ना। इसी को आप क्या बोलते हो? आयनोस्फीयर, यानी कि आयन मंडल आप कहते हो। और ये जो आयनोस्फीयर होता है, जो आयन मंडल होता है, इसके बारे में आपको एक खास बात मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर आपको मिलते हैं आयन्स, यस और नो। और यहीं पर आपको एक और चीज देखने को मिलती है, जो आपके पास सोलर, जो सोलर से जो हम लोगों ने जब सन पढ़ा था तो हम लोगों ने क्या देखा था कि यहाँ पे बहुत सारे जो सन के जो रेडिएशन के थ्रू जो वहां पे अपन को क्या देखने को मिला था, जो सन जो है भाई आपने देखा था, मैंने आपको सोलर विंड के बारे में बताया था, यस और नो। तो जो सोलर विंड्स वगैरह होती हैं वो यहीं पर आती हैं, यस और नो। तो यहाँ पे बहुत सारा क्या है, आयंस प्रेजेंट है, और आयंस प्रेजेंट है तो आयनो आयनोस्फीयर में आयंस प्रेजेंट होने के कारण यहाँ पे गर्मी बहुत ज्यादा हो जाएगी, यहाँ पे गर्मी बहुत ज्यादा हो जाएगी। आपको मैं एग्जाम्पल दे करके एक बार बताता हूँ, याद करो गाइस, याद करो, मैंने आपको एक पॉइंट पढ़ाया था सन के टाइम में, एक होता था अरोरा बोरेलियस, याद आ रहा है क्या?
क्या आपको याद आ रहा है? अरोरा बोरियलिस, अरोरा बोरियलिस। और मैंने आपको बताया था कि जो अरोरा बोरियलिस है वो कहाँ होती है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और साथ में मैंने आपको एक और पॉइंट वहां पे पढ़ाया था, अरोरा ऑस्ट्रेलिसिस, यस और नो? अरोरा ऑस्ट्रेलिस, जो अरोरा ऑस्ट्रेलिस होती है सदर्न हेमिस्फीयर में होती है। और ये बेसिकली कहाँ पर हो रही है गाइस, ये पोल वाले रीजन में हो रही है, यस और नो? जो पोलर वाला एरिया है उधर, मतलब उसके ऊपर जो एटमॉस्फेयर होगा उधर। तो गाइस ये यहाँ पर क्यों हो रहा है, क्योंकि इस पार्ट ऑफ इस पार्ट ऑफ लेयर में आपको आयंस देखने को मिलते हैं, और जो आयंस आ रहे हैं सन से वो जब टकराते हैं मैग्नेटिक फील्ड के अर्थ से तो क्या करते हैं, कलरफुल लाइट जनरेट करते हैं। याद आ रहा है, कलरफुल लाइट जनरेट करते हैं। क्या ये बात सबको याद आ रहा है? और अगर गाइस यहाँ पे आयंस मिलेंगे, बिल्कुल हाँ, अगर मैं बात करूं जो अरोरा बोरियलिस है और जो अरोरा ऑस्ट्रेलिस है, ये बेसिकली अगर मैं गाइस बात करूं तो क्यों होता है, अगर मैं गाइस अगर हम लोग बात करें तो उसके कारण ही अगर गाइस हम लोग बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आयन्स आएंगे। और गाइस अगर आयन्स आएंगे, अगर आयन्स आएंगे तो क्या होगा बताओ आप सारे बच्चे। ये वाली जो लेयर है सपोज कर लो this is somewhere around according to NCERT 640 kilometre, yes और no, and this is nothing but the layer number 4 that is thermosphere. और इसी का लोअर पॉइंट होता है, लोअर जो एरिया होता है वो आयनोस्फीयर कहलाता है। और यहाँ पे टेम्परेचर होता है more than thousand degree Celsius, more than thousand degree Celsius यहाँ का टेम्परेचर होता है, यस और नो। और इसका मतलब क्या, यहाँ पर हाइट के साथ साथ आपको टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिख रहा है, यहाँ पर आपको टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिख रहा है, यस और नो सारे बच्चे, ठीक है। हाँ अब देखो यार, जो बच्चे बीच बीच में आओगे यार उनको तो दिक्कत होगा देखो यार, क्योंकि क्लासेस जो हैं वो सारी की सारी आपस में कनेक्टेड है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अगर आप बीच बीच में आओगे तो आपको नुकसान होगा गाइस, ठीक है। हाँ तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, और ये हो सकता है कि इस बार आपके जेई में क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि पता नहीं क्यों मेरे को लग रहा है कि ये इस बार किसी ना किसी के एग्जाम में आएगा कि जो अरोरा बोरियलिस कहाँ पर आता है और अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहाँ पे आता है। हो सकता है ये इस बार एग्जाम क्वेश्चन आ जाए। और ऑस्ट्रेलिस का मतलब ही क्या होता है, साउथ। ऑस्ट्रेलिस का मतलब ही क्या होता है, साउथ। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया कौन से हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। तो गाइस एक बात बताओ अब आप लोग, सपोज करो ये आयन्स है, आयनोस्फीयर की मैं बात कर रहा हूं, आयनोस्फीयर में आपको आयन्स देखने को मिलेंगे। और आयनोस्फीयर क्या है गाइस, ये लोअर पार्ट है किसका, आयनोस्फीयर जो है ये लोअर पार्ट है थर्मोस्फीयर का। आयनोस्फीयर क्या है गाइस, लोअर पार्ट है किसका, थर्मोस्फीयर का। ये बात आप सारे बच्चों को मैं बता चुका हूं। ये मैंने लिख दिया आयनोस्फीयर, अब आप सोचो गाइस, आपने यहाँ पे अर्थ से रेडियो वेव भेजी, आपने यहाँ से रेडियो वेव भेजी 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 और रेडियो वेव जाकर के इन आयन से टकराएगी। ये है हमारा ट्रांसमीटर, ये है हमारा ट्रांसमीटर, यस और नो। रेडियो वेव आपने भेजी और ये इन आयन से टकराने के बाद वापस अर्थ में आ रही है, वापस अर्थ में आ रही है और डिफरेंट काइंड ऑफ रिसीवर में, हाँ या ना। तो अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि which which layer is responsible for communication, संचार के लिए कौन सी लेयर उत्तरदायी है, तो आप आंसर बता सकते हो दैट इज आयनोस्फीयर। अब आप सारे बच्चे बताओ ये क्वेश्चन एग्जाम में आता या नहीं आता, आयनोस्फीयर। हाँ तो गाइस आप मुझे बताओ ये वाला क्वेश्चन आपने देखा है या नहीं देखा है कि जो कौन सी लेयर है जो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, कम्युनिकेशन के लिए। तो अगर ये क्वेश्चन आया तो आप सारे बच्चों को आंसर देना है कि आयनोस्फीयर रिस्पॉन्सिबल है। इस समय मैं आप सारे बच्चों के कमेंट देख रहा हूँ और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये पॉइंट समझ में आ रहा है, ये पॉइंट सबको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है गाइस? मैं आपके कमेंट ही देख पा रहा हूँ। किसी को कोई भी इशू आ रहा है गाइस तो कमेंट कर दीजिएगा और मैं आपको तुरंत ही कमेंट में आंसर, जो भी आपका डाउट है मैं तुरंत उसको आंसर कर दूंगा। सारे बच्चे एक बार मुझे कमेंट में एक्नॉलेज कर दो कि हाँ सर ओके है, ऑल गुड है, कोई इशू है तो मुझे बता दो, ठीक है। तो this is super important question guys, आपके एग्जाम में ये बहुत बार आ चुका है कि कौन सी लेयर है जो कम्युनिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। This is super important question. हम्म चलें आगे। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ तो गाइस अगर मैं बात करूं, अगर आपसे पूछ लिया जाए जो इंटरनेशनल जो सैटेलाइट स्टेशन है वो भी आपको यहीं पर देखने को मिलते हैं। इंटरनेशनल सैटेलाइट स्टेशन भी आपको यहीं पर देखने को मिलते हैं। और अगर गाइस आपके मन में सवाल आ रहा है कि भैया आखिरकार वो जलते क्यों नहीं है, क्योंकि वो केवलर नाम के मटेरियल से बनाए जाते हैं जिनके ऊपर हीट का कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ता, जिनके ऊपर हीट का इंपैक्ट नहीं पड़ता, ठीक है ना, ठीक। तो गाइस अगर हम लोग बात करें, ये मैंने कम्युनिकेशन के बारे में बता दिया, आयनोस्फीयर के बारे में बता दिया। अब गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट की तरफ हम लोग जाएं तो इसको मैं थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूं, मैं थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूं, ठीक है। आज आप अगर मैं बात करूं, ये हो जाएगा हमारा लेयर नंबर फाइव, ये हो जाएगा हमारा लेयर नंबर फाइव, ये हो जाएगा आपका लेयर नंबर फाइव। ध्यान रखना गाइस, ये हो जाएगा हमारा लेयर नंबर फाइव। और यहाँ पर मैं आपके सामने लिख देता हूँ ई, यहाँ पर मैं आपके सामने क्या लिख देता हूँ ई, यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने क्या लिख रखा हूँ ई, यस और नो। अब गाइस अगर हम लोग बात करें किसके बारे में, अगर हम लोग गाइस बात करें किसके बारे में, यहाँ पर हम लोग बात करेंगे layer number E, layer number five के बारे में, लेयर नंबर फाइव के बारे में। तो आप सारे बच्चों को बताना है कि लेयर नंबर फाइव क्या होता है, ठीक है ना।
यस और नो? एक सेकेंड, किसी बच्चे का और भी कुछ कमेंट है क्या? एक सेकेंड में कमेंट पहले देख लेता हूँ। हाँ भाई सौरभ, क्या हो गया आपको, क्या पूछ रहे हो भाई? Height and thickness of ozone layer 300 option होता है भाई। हाइट एंड थिकनेस के बारे में बात करो 300 ऑप्शन होता है, ठीक है यार। इतना काम तो यार खुद भी कर सकते हो भाई, ठीक है ना, ये कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलें हम्म तो यार अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बात करें कहाँ गए कहाँ गए कहाँ गए कहाँ गए, हम्म पांचवा फिफ्थ। और हाइट के बारे में बात करें तो देखो अगर मैं बात करूं तो 18 किलोमीटर तक आपका ट्रोपोस्फियर है, उसके ऊपर नियर अबाउट समवेयर आप बोल सकते हो लोअर जो स्ट्रेटोस्फियर है नियर अबाउट 35 किलोमीटर के अराउंड तक आपको ओजोन लेयर देखने को मिलेगी, ठीक है सौरभ, ओजोन लेयर देखने को मिलेगी समवेयर अराउंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट, और मैं आप सारे बच्चों से एक बात बोलना चाहूँगा कि गाइस मैंने आप लोगों के अंदर में कुछ चीज़ें जगाई हैं कि चलो पढ़ो, यस और नो। क्या ये भावनाएं पहले नहीं जगी थी क्या, जब आप स्कूल में थे या फिर कभी और थे? ये सब डाउट्स तो और भी पहले आने चाहिए थे, पर अभी तक क्यों नहीं आ रहे थे? यस और नो, ठीक है, ये बताओ आप। अब हम बात करेंगे एक्सोस्फीयर के बारे में, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं बहिर्मंडल। और गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि प्लस में जो मैं Geography 2.0 लाऊंगा वो आपके अभी नहीं, अभी नहीं, पहले आप ये एग्जाम दे लो, फिर जिनको और ज़्यादा रिसर्च करना है और मज़ा करेंगे, ठीक है। चलो बात करते हैं एक्सोस्फीयर पर। अभी तो जितने भी बैच आ रहे हैं, जो पॉलिटी का होगा, जो इकोनॉमी का होगा, वो basically exam point of view से भी चल रहा है। और जितने बच्चे भी अभी प्लस में नहीं यार, सारे के सारे प्लस में आओ, यस और नो, सबको मैं यही बोलूँगा भाई, क्योंकि जो मैं जो अगर आप सिलेबस की बात कर रहे हो तो देखो यार मैं सिलेबस कैसे कंप्लीट कर पाऊंगा, कुछ सब्जेक्ट मैं यूट्यूब में करा रहा हूँ, कुछ सब्जेक्ट मैं कहाँ करा रहा हूँ प्लस में, दोनों का मिला करके बिफोर एग्जामिनेशन में सिलेबस कन्वर्ट कंप्लीट करा दूंगा। क्योंकि यार मैं अगर मैं बात करूं, अगर मैं गाइस मैं अगर बात करूं तो मेरे मेरे से आप ये उम्मीद मत करना कि भाई मैं शॉर्ट में निपटा पाऊँ, मैं नहीं निपटा पाता, वो मुझ में है नहीं गाइस, यस और नो, मैं उतने जल्दी मैं निपटा नहीं सकता दोस्तों, समझ पा रहे हो, क्योंकि यार वो शॉर्टकट में पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। Thank you everyone guys, thank you Saurabh भाई, ठीक है, हाँ जी Riya, thank you everyone guys. तो मेरी बात को ध्यान से सुनो, रात मार के एग्जाम दिया, रट मार के एग्जाम दिया <laughs> चलो ओके। तो अगर गाइज मैं बात करूं तो मेरी बात को ध्यान से समझो, ठीक है। तो आ, आप लोग मेरी बात को समझो। अभी हिस्ट्री चालू होगी तो हिस्ट्री भी आपकी ठीक ठाक चलेगी, क्योंकि यार मेरा ये है कि एक बार जो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा वो ढंग से पढ़ा दूंगा। अब जो पॉलिटी है, और पॉलिटी भी देखो मैंने पहले बोला था कि 15 अगस्त तक खत्म हो जाएगी, ठीक है ना, पर गाइस उसमें आपको पता है मैं 5 लेक्चर और अपने ऐड कर रहा हूँ। क्यों ऐड कर रहा हूँ 5 लेक्चर? क्योंकि मुझे लगता है कि मैं थोड़ा सा और आपको बता दूं, क्योंकि एग्जाम का पैटर्न चेंज हुआ है। अब आप सोचो मेरी वो जो पॉलिटी है वो नियर अबाउट समवेयर अराउंड 35 जो आवर्स हैं लगभग उससे ज़्यादा जा रही है, ठीक है। बट ठीक है यार, मुझे इससे मतलब नहीं है, बस मुझे ये है कि आपका अच्छे से कराऊं।
ओके ओके चलो थैंक यू गाइस, हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक्सोस्फीयर के बारे में बात करेंगे, बहिर्मंडल। अब देखो गाइस, इसके बारे में ज़्यादा जानना नहीं है। ये क्या है, यहाँ पर हमारा एटमॉस्फेयर, यहाँ पर हमारा एटमॉस्फेयर जो है, यहाँ पर हमारा जो एटमॉस्फेयर है, यहाँ पर बारिश हो रही है अपने यहाँ, तो यहाँ पे जो हमारा एटमॉस्फेयर है गाइस वो मर्ज हो रहा है किसमें, स्पेस में। यहाँ पर हमारा एटमॉस्फेयर जो है वो मर्ज होता जाता है स्पेस में गाइस, और यहीं पर आपको बेसिकली देखने को मिलते हैं क्या, सैटेलाइट। यहीं पर आपको देखने को मिलते हैं सैटेलाइट्स, ठीक है गाइस, यहीं पर आपको देखने को मिलते हैं सैटेलाइट्स। बिल्कुल पढ़ो भाई अनुराग, बिल्कुल पढ़ो यार, डेप्थ में पढ़ो और ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है ना। चलो तो आपको ये बातें समझ में आ रही भाई, अच्छे से पढ़ो यार, मजा तभी है। तो गाइज याद रखो यहीं पर आपको सैटेलाइट्स मिलेंगी। मैं लेकिन फिर भी आपको यार एग्जाम का एनालिसिस करके ही करा रहा हूँ ताकि आप लोग का टाइम वेस्ट ना करूँ, ठीक है। हाँ जी, तो चले गाइज, इतनी बातें सबको समझ में आ रही, यहीं पर आपको सैटेलाइट्स देखने को मिलते हैं और आई होप गाइस आप सारे बच्चे इसको पढ़ोगे। बिल्कुल इंटरेस्ट जगाना है बेटा, और मैं चाहूँगा कि सारे बच्चे जेई तक ही ना रुकें, उसके ऊपर भी जाएं, ठीक है। चलो तो ये कुछ बातें मुझे आपको एटमॉस्फेयर में करानी थी जो मैंने कराई। और आसिफ तो यार गया भी हो गया भाई, कहाँ हो आसिफ बताओ। अब आप बताओ सारे बच्चे एटमॉस्फेयर में किसी को इशू है तो ये वाला जो डायग्राम है जिसको याद रहेगा उसको कोई भी डाउट नहीं होगा। ये वाला डायग्राम जिसको याद रहेगा उसको कतई डाउट नहीं होगा, क्योंकि यही डायग्राम जो है ये बिल्कुल क्लियर कर देता है पूरा का पूरा एटमॉस्फेयर, पूरा का पूरा एटमॉस्फेयर ये क्लियर कर देता है। चलें चलें आगे, चलें क्या आगे, बोलो ना, हाँ बोलो, हाँ बोलो, हाँ बिल्कुल बेटा, इंटरेस्ट होना चाहिए सब बच्चों का। यहाँ तक सबका क्लियर है तो अब मैं आगे चलता हूँ। अब कुछ बच्चे कल बोल रहे थे कि हाँ सर आपका एक पार्ट रह गया है, तो मैं बोलता हूँ हाँ बेटा एक पार्ट रह गया है, तो समय आ गया है कि उस पार्ट को भी करा लिया जाए, ठीक है ना बेटा। अभी पढ़ लो, फिर अभी आ, बात कर लेना आप सारे बच्चे। एक छोटा सा नोट यार, सेशन को शेयर किया करो भाई, मैं आप लोगों से यार यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि यार मेरे सेशंस को शेयर करो, और अगर कभी भी प्लस में आओ तो यूज़ माई कोड ओनली, ठीक है ना। दो काम आपको करना है। ओके ओके, एक छोटा सा नोट, और ये नोट आप बच्चों के लिए है क्योंकि आ, आप लोगों ने बोला था और ये रह गया था शायद, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि ये कराना। अपहीलियन, जिसको आप हिंदी में बोलते हो उपसौर, यस और नो। एंड सेकंड होता है पेरीहिलियन, सेकंड होता है पेरीहिलियन, इसको अपन लोग बोलते हैं, शायद मैं हिंदी में गलत लिख रहा हूँ, हाँ हाँ, अपहीलियन को हिंदी में बोलते हैं अपसौर, और पेरीहिलियन को हिंदी में बोलते हैं उपसौर, पेरीहिलियन को हिंदी में बोलते हैं उपसौर। अब इन दोनों को हम लोग पढ़ेंगे। अब बच्चे मेरी बातों को ध्यान से सुनना। हाँ, अपहीलियन के बारे में गाइस अगर हम लोग बात करें, एक को पढ़ लो दूसरे को आप अपने आप समझ जाओगे। कैसे देखो, अगर हम लोग बात करें पेरीहिलियन क्या होता है, तो आप ऐसा लिखो यहां पे, earth is closest to the sun, earth is closest to the sun, मतलब जो अर्थ है वो पास हो। पेरी से याद रखो पास, पेरी से क्या याद रखो पास, तो पास को बोलते हैं पेरीहिलियन। और अगर गाइस अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए, अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए जो सबसे जब दूर हो, जब दूर हो तो उसको अपन क्या बोल देंगे, अपहीलियन। तो अपहीलियन में डिस्टेंस जो होता है वो मैक्सिमम होता है। यहां पर आप बोल सकते हो गाइस डिस्टेंस जो होता है वो मैक्स होता है, यस और नो, और यहां पर एकदम क्लोजेस्ट होता है। ठीक है, डन। सारे बच्चे ये बात समझ पा रहे हो। अब ये होता क्या है तो मैं आपको एक बार बता देता हूं कि सपोज करो गाइज ये है आपका सन, ये है आपका सन, और जो हमारी अर्थ है वो सन के चारों तरफ घूमती तो जरूर है, बट इलिप्टिकल ऑर्बिट में। कौन से ऑर्बिट में? इलिप्टिकल ऑर्बिट में चारों तरफ ये घूम रही है, बट कैसे? इलिप्टिकल ऑर्बिट में। और जो सन होता है वो एक फोकस पर होता है, सन जो होता है वो एक फोकस पे होता है। अब सपोज करो गाइस ये है हमारी अर्थ की पोजीशन वन, ई वन, अर्थ की पोजीशन वन, ये है हमारी अर्थ की एक पोजीशन, और ये सपोज कर लो हमारी अर्थ की दूसरी पोजीशन। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूं। अगर आपसे पूछ लिया गया कि अर्थ का ऑर्बिट कैसा है तो आपको क्या बताना है, अर्थ का ऑर्बिट इलिप्टिकल है, अर्थ का ऑर्बिट इलिप्टिकल है। बेटा फोकस करो थोड़ा। अगर मैं बात करूं, ये सबसे मैक्सिमम डिस्टेंस है बिटवीन सन एंड अर्थ, ऐसा याद रखो। तो ये कितना होता है, ये होता है गाइस 15.2 करोड़ किलोमीटर, 15.2 करोड़ किलोमीटर। और जो नियरेस्ट होता है सपोज कर लो, सपोज कर लो ये आपका होता है 14.7 करोड़ किलोमीटर, 14.7 करोड़ किलोमीटर। अब गाइस याद रखो एक बात, जब अर्थ नियरेस्ट होती है सन के तो कौन सा डेट होता है, ठंड का समय होता है थर्ड ऑफ जनवरी। और आप जानते हो गाइस, आप ऐसे याद कर सकते हो, जब ठंड पड़ेगी तो सारे मॉलिक्यूल पास पास होंगे, ठंड पड़ेगी तो सारे मॉलिक्यूल पास पास रहेंगे थर्ड जनवरी। और जब दूर होती है तो उस दिन होता है फोर्थ जुलाई। तो यानी कि गाइस अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि पेरीहिलियन और अपहीलियन किस दिन पड़ेगा, तो आप क्या बच्चे मुझे बता सकते हो कि पेरीहिलियन और अपहीलियन कब पड़ेगा? तो अपन ऐसा बोल सकते हैं कि इस दिन पड़ेगा पेरीहिलियन इस दिन पड़ेगा पेरीहिलियन और इस दिन पड़ेगा आपका अपहीलियन। इस दिन आपका क्या पड़ जाएगा? अपहीलियन। इस दिन आपका क्या पड़ जाएगा? अपहीलियन। यस और नो? अपहीलियन। अब गाइस अगर मैं यहां पर एक पॉइंट आपको और बताऊं कि अगर हम लोग एक एवरेज डिस्टेंस ले लें बिटवीन अर्थ एंड सन, अगर हम एक एवरेज डिस्टेंस ले लें बिटवीन अर्थ एंड सन, तो वो आपका कितना हो जाएगा गाइस? वो आपका कितना हो जाएगा? कौन मुझे बताया गाइस? अगर हम लोग बात करें एक एवरेज डिस्टेंस ले लें बिटवीन सन एंड अर्थ, कितना ले सकते हैं बताओ सारे बच्चे बताओ। एक तरफ आपको दिख रहा है कितना 15.2, एक तरफ आपको दिख रहा है 14.7, एक नियर अबाउट एवरेज बता दो कितना ले लेंगे। 14.9 ले लो, यस और नो? ऑन एन एवरेज कितना ले लो? 14.9 करोड़ किलोमीटर या फिर नियर अबाउट 15 करोड़ किलोमीटर एक एवरेज डिस्टेंस हो जाएगा। और इसी एवरेज डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। और वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट एक खगोलीय इकाई क्या है? Distance between earth and sun, distance between earth and sun, yes और नो? अप्रोक्सीमेटली आप देख सकते हो किसके बराबर है, लगभग 15 करोड़ किलोमीटर के बराबर है, है ना। Average distance between earth and sun ही कहलाता है वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एक खगोलीय इकाई। I hope ये बात भी आप सारे बच्चों के मन में अब बैठ जाएगी कि what is perihelion. Perihelion में सन पास होता है और अपहीलियन में सन दूर होता है। यस और नो? अपहीलियन में सन दूर होता है। यस और नो? यस और नो गाइस? तो ये पॉइंट अगर आप लोग के मन में क्लियर हो गया तो आपसे और भी क्वेश्चन बन जाएंगे, आपसे और भी क्वेश्चन बन जाएंगे।